तो आज के इस video में मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू लेके आ गया हूँ, एक एक करके सब करेंगे, ठीक है, बिना किसी तरीके स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे क्या बोल रहा है, एक सौ अभाज्य एक सौ बीस को अभाज्य गुणनखंडों के रूप में लिखा जा सकता है। तो मैं आपको हर एक क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाऊंगा, ऐसे ही अंदाजे में कुछ नहीं बोलूँगा बेटा। तो 120 आप ऐसे लिखेंगे और इसको अभाज्य गुणनखंड करना है, छोटे से छोटा, ठीक है, डायरेक्ट नहीं करना है। दो छंग बारह ज़ीरो, दो तीन छः ज़ीरो, दो एक कम दो, दो पाँच दस, तीन पाँच पंद्रह, पाँच एक कम पाँच। जब तक एक ना आ जाए हमें तब तक करना है, यानी कि हम 120 को लिख सकते हैं, दो कितनी बार है, एक दो तीन बार, दो की घात तीन और तीन एक बार है, पाँच एक बार है, दो तीन बार है, तीन एक बार है, पाँच एक बार है, दो तीन बार है, तीन एक बार है, पाँच एक बार है। तो बेटा ऑप्शन नंबर एक आपका जो है वो सही हो जाएगा, पहला वाला, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। कह रहे 306 और 657 का महत्तम समावर्तक 9 दे रखा है, ठीक है, ये हम करेंगे। सो देखो बेटा महत्तम समावर्तक हमें दे रखा है 306, सेकंड नंबर वाला क्वेश्चन है। आपको पता है प्रथम संख्या गुणे द्वितीय संख्या जो होता है वो एच सी एफ गुणा एल सी एम होता है, होता है, कोई दिक्कत नहीं है। प्रथम संख्या में दे रखी है 306, द्वितीय संख्या में दे रखी है 657, उनका समापवर्त्य महत्तम समापवर्त्य यानी कि एच सी एफ हमें 9 दे रखा है, हमें एल सी एम ज्ञात करना है। ये 9 गुणे में इस तरफ आके बच्चों क्या हो जाएगा, बट्टे में आ जाएगा, ठीक है ना, उधर गुणे में था बट्टे में आ जाएगा। नौ तीन सत्ताईस, नौ चौको छत्तीस, तो चार सत्ते अट्ठाईस, इकाई का अंक आठ आएगा। यहाँ से मुझे हिंट मिल गया, पूरा गुणा करने की भी ज़रूरत नहीं है। इकाई का अंक आठ कहाँ दिख रहा है आपको, यहाँ देखना है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको दिमाग लगा के हल करना है। आगे बढ़ते हैं, 15 और 25 का एच सी एफ क्या होगा। देखो बेटा 15 को मैं लिख सकता हूँ तीन पचे पंद्रह, पाँच एकम पाँच, और 25 को लिख सकता हूँ मैं पाँच पचे पच्चीस, पाँच एकम पाँच। तो 15 बोले तो तीन गुणा पाँच, और 25 का मतलब है पाँच गुणे पाँच। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं पाँच की घात दो। तो देखो जो संख्या दोनों में होती है वही हमें लेना होता है एच सी एफ में। ये संख्या दोनों में है तो एच सी एफ आ जाएगा पाँच, घात न्यूनतम घात लेनी होती है तो पाँच की न्यूनतम घात क्या है एक, तो आंसर आ जाएगा पाँच।
ठीक है, आंसर क्या आ जाएगा पाँच। अगले क्वेश्चन में आ जाएंगे, कह रहे हैं एक प्राकृतिक संख्या का अभाज्य गुणनखंड उसके गुणनखंडों के क्रम को छोड़ते हुए डैश होता है, अनेक, दो, पाँच, अद्वितीय। तो क्या होता है बेटा, अद्वितीय, यूनिक बोलते हैं अंग्रेजी में, ये होता है। अगले प्रश्न में आ जाओ, कह रहे हैं द्विघात बहुपद होगा जिसके शून्यकों का योग अंडर रूट दो और गुणनफल एक बट्टे एक बट्टे तीन हो। हमें क्या दे रखा है, योगफल, शून्यकों का योगफल अल्फा प्लस बीटा दे रखा है अंडर रूट दो और जो अल्फा गुणा बीटा है गुणनफल दे रखा है एक बट्टे अंडर रूट तीन। ठीक है, हमें निकालना है द्विघात बहुपद। ठीक है बच्चों, द्विघात बहुपद, इसका जो बच्चों सूत्र होता है वो होता है x square minus alpha plus beta x plus alpha beta. X square alpha plus beta दे रखा है अंडर रूट दो एक्स और अल्फा बीटा दे रखा है एक बट्टे तीन। ठीक है, सो देखो बेटा ये ऑप्शन तो आपको कहीं यहाँ दिख नहीं रहा है, तो लौशपा तीन आ जाएगा, यहाँ से गुणा हो जाएगा तीन गुणा एक्स स्क्वायर, तीन एक्स स्क्वायर, यहाँ से आ जाएगा माइनस के तीन अंडर रूट दो एक्स, तीन के ऊपर में एक है तो वो एक ऐसा आ जाएगा। तो जो द्विघात बहुपद होता है ना वो बट्टे के ऊपर ऊपर वाला होता है, ये वाला पार्ट। तो देखिए कौन सा है, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस के अंडर रूट ये वाला, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, हर एक क्वेश्चन पूरा डीप सॉल्यूशन के साथ कर रहे हैं हम। अगले वाले प्रश्न में आ जाऊं, क्या है यदि A x square plus B x के शून्य alpha plus beta, alpha plus beta का मान क्या होता है, शून्य को का योगफल होता है माइनस के बी अपॉन ए। ठीक है, और किसी बहुपद पी एक्स के लिए ग्राफ आकृति में दिया हुआ है, ये आपका ग्राफ है, शून्य की संख्या बतानी है। देखो एक्स अक्ष में पी एक्स बोला है ना, तो ये एक्स अक्ष है, एक्स अक्ष में जितने कट पॉइंट होंगे उतने शून्य होंगे। एक्स में कोई कट पॉइंट नहीं है, वाई में है, वाई से मुझे लेना देना नहीं है, कोई कट पॉइंट नहीं है यानी कि कोई शून्य नहीं है, जीरो शून्य। अगले प्रश्न में आ जाऊं, कह रहे समीकरण इतना और इतना, अगर ए वन बट्टा ए टू बराबर है बी वन बट्टे बी टू और बराबर नहीं सी वन बट्टे सी टू, तो क्या होता है बेटा, समांतर रेखा होती है और समांतर रेखा का कोई हल नहीं होता है। ये जो बेटा कंडीशन है समांतर रेखा की है, ठीक है ना, और समांतर रेखा में कोई हल नहीं होगा क्योंकि कभी वो आपस में कटती नहीं है। अब इसको चेक करना है कि ये क्या होगा। ए वन बट्टा ए टू चेक करो, ए वन कितना है बेटा दो और बी वन कितना है तीन। फिर बी वन बट्टा बी टू चेक करो, बी वन कितना है बेटा माइनस के तीन और बी टू कितना है चार। ठीक है, ये दो ये चीज़ आपस में बराबर नहीं है, ए वन बट्टा ए टू बराबर नहीं है बी वन बट्टा बी टू। तब ये इस कंडीशन में जब होता है तो उस कंडीशन में क्या होता है, प्रतिच्छेद करती हुई रेखा होती है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ठीक है, कह रहे हैं सी के किस मान के लिए समीकरण युग्म अनंत हल है। अनंत हल की कंडीशन क्या होती है बेटा? अनंत हल की कंडीशन होती है ए वन बट्टा ए टू, बी वन बट्टा बी टू, सी वन बट्टा सी टू, तीनों आपस में बराबर हो। ए वन कितना है सी, ए टू कितना है छः, बी वन है वाई का गुणज माइनस का एक, वाई का गुणज माइनस के टू, सी वन प्लस का दो इधर के माइनस का दो, सी टू प्लस का चार इधर के माइनस के चार। तो स्टार्टिंग के दो बराबर ले लो, सी वन बट्टा छः माइनस माइनस कटा एक बट्टा दो, छः कम छः बट्टे में दो, दो तीन छः, तो सी का मान कितना आ जाएगा तीन। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। इसका हल कौन सा है? देखो बेटा, जो समीकरण को संतुष्ट कर जाएगा वो हल हो जाएगा। तो देखो x बराबर दो रखो और y के जगह पे माइनस एक रखो, x के जगह पे दो और y के जगह पे माइनस के एक, दो दूनी चार माइनस माइनस एक पाँच। देखो बाएं पक्ष को हल किया, दाएं पक्ष मुझे मिल रहा है, तो ऑप्शन ये वाला हल हो जाएगा। ठीक है, वह रैखिक समीकरण युग्म जिसका कोई हल नहीं होता क्या कहलाता है? जब कोई हल नहीं है तो असंगत कहलाता है, हल होता है तो संगत कहलाता है। अगले प्रश्न में आ जाओ, कह रहे समीकरण युग्म का हल क्या होगा। ठीक है, अब डायरेक्ट हल कर लो, है ना, सिंपल सा क्वेश्चन है। x प्लस वाई बराबर नौ है, x माइनस वाई बराबर एक है, जोड़ेंगे तो ये कटेगा, टू एक्स बराबर दस हो जाएगा, दो पंजे दस, x का मान पाँच होगा। x प्लस वाई बराबर नौ था, x का मान पाँच रख दो, प्लस का पाँच इधर आके क्या हो जाएगा माइनस के पाँच, तो y का मान कितना हो जाएगा चार। तो पहले x आता है फिर y आता है, तो आंसर हो जाएगा पाँच कॉमा चार। देखते हैं पीछे और पाँच कॉमा चार है, जी बिल्कुल है पाँच कॉमा चार। ठीक है, ये क्वेश्चन भी आपका आराम से बन गया। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए बच्चों तो वो आपको हमारे वेबसाइट Mathematicsanalysis डॉट इन पर मिल जाएगा। अगला प्रश्न है बेटा, हमसे क्या बोल रहे हैं, निम्नलिखित में से द्वि कौन सा द्विघात समीकरण है, कौन सा द्विघात समीकरण है वो बताना है। तो द्विघात समीकरण क्या होता है, जिसकी अधिकतम घात कितनी हो, दो हो, वो आपका द्विघात समीकरण होता है। ठीक है, अन्यथा नहीं होता है। अगर इनको हल करोगे एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, यहाँ से भी कट जाएगा और यहाँ से भी कट जाएगा, ये वाला है। ठीक है, ये वाला कैसे है मैं देखो कल के दिखाता हूँ। इसको अगर मैं खोलूँगा ना, ए का वर्ग बी का वर्ग टू ए बी, इधर कितना है टू एक्स, दो तीन छः, प्लस का टू एक्स प्लस का टू एक्स कटा, माइनस का छः इधर के प्लस का छः हो गया, तो एक्स स्क्वायर प्लस सात बराबर जीरो। तो यहाँ एक्स की अधिकतम घात कितनी है, दो है, तो ये द्विघात समीकरण होगा। बाकी सब में एक्स स्क्वायर कट जाएगा तो वो द्विघात नहीं होगा। अगर विविक्तिकर का मान जीरो से बड़ा हो तो जो मूल होते हैं वो वास्तविक और भिन्न होते हैं, पहला वाला।
मूलों की प्रकृति निकालनी है, यानी कि डी का मान निकालना है, विविक्तिकर, यानी कि बी स्क्वायर माइनस के फोर ए सी। यहाँ एक्स का गुणांक बी होता है वन स्क्वायर फोर, ए क्या होता है एक्स स्क्वायर का गुणज एक, सी क्या है यहाँ पर माइनस का एक, माइनस माइनस प्लस, तो ये आ गया पाँच, प्लस के पाँच है। अगर डी का मान प्लस होता है, अभी आपने किया था ना, डी का मान अगर वास्तव जीरो से बड़ा होता है तो मूल क्या होता है वास्तविक समान नहीं, वास्तविक तथा असमान होते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ध्यानपूर्वक टिक लगाना है। ये द्विघात समीकरण दो भिन्न वास्तविक मूल कब होते हैं? अभी देखा, देखो एक ही क्वेश्चन को कितनी तरीके से घुमा के दिया है, ये तो एक ही टाइप के क्वेश्चन को घुमा घुमा के दे रहे हैं। देखो जब b का मान, मतलब जब d का मान b square minus four A C का मतलब जीरो से बड़ा होता है, तब दो भिन्न वास्तविक, दो भिन्न वास्तविक मूल होंगे। ठीक है, ये आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है द्विघात का विविक्तिकर ज्ञात कीजिए। विविक्तिकर मतलब d, b square minus के फोर ए सी, बी क्या है एक्स का गुणज माइनस का एक वर्ग फोर, ए क्या है एक्स स्क्वायर का गुणज वन, सी कितना है तीन, वन का वर्ग वन, चार तिया बारह, तो एक में से बारह घटाएंगे तो माइनस के ग्यारह, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आगे बढ़ो, कह रहे हैं यदि द्विघात समीकरण के मूल समान हो तो के का मान क्या होगा। अगर मूल समान होता है, इस वाले क्वेश्चन को हम कर रहे हैं, तो डी का मान जीरो होता है, यानी कि b square minus four A C zero होता है। ठीक है, तो बी, बी यहाँ पर क्या है माइनस के चार, फोर, ए कितना है एक्स स्क्वायर गुणज एक, और सी कितना है बेटा के जीरो, तो यहाँ से तो बेटा सोलह आ गया, माइनस के चार इधर आके प्लस के चार हो गया, चार चक्को सोलह, तो के का मान कितना आ गया चार, ऑप्शन नंबर है। कह रहे इसका मूल ज्ञात करें, इसका मूल क्या होगा। तो दो तरीके हैं, या तो इसको हल कर लो, या तो इसको हल कर लो, या फिर देखो तीन और दो, इसका जो मूल होगा वो तीन और दो होगा। ठीक है, अगर थोड़ा सा स्मार्ट बनोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। कैसे, देखो x, x की जगह पे तुम दो रखोगे, यहाँ x की जगह दो रखोगे, इसको हल करने पे ज़ीरो मिल रहा है। ठीक है, देखो दो का वर्ग, दो दूनी चार, पाँच दूनी दस, ये प्लस का दस माइनस का दस कट के ज़ीरो आ गया। बाएं पक्ष को हल करके दाएं पक्ष मिल रहा है, दो रखा, अब तीन भी रख के देखना पड़ेगा, तीन का वर्ग पाँच गुना तीन प्लस का छः, तीन तिया नौ प्लस छः, पाँच तिया पंद्रह, कटा आ गया ज़ीरो। बाएं पक्ष को हल करके दाएं पक्ष मिल रहा है, तो इसको संतुष्ट कर रहा है।
एपी कौन है? एपी कब होता है? जो सर्वांतर, जब सर्वांतर बराबर हो। दो के बाद चार आ रहा है, चार के बाद आ रहा है, ये नहीं है। एक के बाद तीन, तीन के बाद पाँच, दो दो का अंतर है, पाँच के बाद सात, तो ये समांतर श्रेणी है। दसवां पद कौन सा है बेटा इस एपी का? दसवां पद ए टेन निकालना है, यानी कि ए प्लस नौ डी। प्रथम पद कितना है? दो। और सर्वांतर क्या है यहाँ पर, कितने कितने का अंतर? द्वितीय पद में से प्रथम पद घटा दो पाँच, तो पाँच नम पैंतालीस और दो सैंतालीस है ना, तो आंसर कितना आ जाएगा? सैंतालीस। दो अंकों वाली कितनी संख्या तीन से विभाजित है, ये आपको बतानी है। दो अंकों वाली कितनी संख्या तीन से कटती है? पहली संख्या बारह है और लास्ट संख्या निन्यानवे है। दो अंकों वाली देखो यहाँ प्रथम पद बारह है, तीन अंक से विभाजित बोला है तो डी तीन है और अंतिम पद आपका कितना? निन्यानवे। आपको एन ज्ञात करना है और आप जानते हैं ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D, ठीक। तो ए एन आपके पास कितना है? निन्यानवे, ए आपके पास है बारह, एन आपको ज्ञात करना है और डी आपके पास तीन है। प्लस के बारह इधर आके माइनस के बारह हो जाएगा और यहाँ पर तीन है, यहाँ पे आ जाएगा सत्तासी और ये तीन गुणे में इधर के बट्टे में आ जाएगा एन माइनस वन। काटोगे तीन दूनी छः, दो बजा तीन नम सत्ताईस, माइनस के इधर के प्लस का वन हो जाएगा तो एन का मान आ जाएगा तीस। तो दो अंकों वाली कितनी संख्या तीन से विभाजित है? तीस संख्या है। तो देखो ऑप्शन में तीस है कहीं पर? बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। जीरो और पचास के बीच विषम संख्याओं का योग पूछा है, ठीक है, विषम संख्याओं का योग। तो देखो जीरो और पचास के बीच विषम संख्या पहली एक है और अंतिम विषम संख्या कितनी है? उनतीस है। सम संख्या हो या विषम संख्या हो, उनके हमेशा कितने कितने अंतर, दो दो का अंतर होता है, तो सर्वांतर तो दो है, ठीक है। कितनी संख्याएं होती हैं एन हमें नहीं पता और उसके बाद हमसे एस एन भी पूछ रहे हैं, तो हल करते हैं। आप जानते हैं ए एन बराबर होते हैं ए प्लस, वैसे तो पच्चीस होती हैं, पच्चीस सम होती पच्चीस विषम होती हैं, मैं निकाल के दिखाता हूँ। ये ए एन हमारे पास है उनचास, ए हमारे पास है वन, एन ज्ञात करना है और डी हमारे पास कितना है दो, प्लस का इधर के माइनस का हो जाएगा अड़तालीस, ये दो गुणे इधर बट्टे में आ जाएगा, मैंने बोला ना पच्चीस आएगा, इधर चौबीस प्लस का एक हो जाएगा तो एन का मान पच्चीस आ जाएगा। पच्चीस सम पच्चीस विषम होती है। अब पच्चीस संख्याओं का योगफल, ठीक है ना, एस एन, एस एन बराबर क्या होता है, जब प्रथम संख्या और अंतिम संख्या आपको पता है तो ए प्लस ए एन सूत्र लगाते हैं। एन कितना है पच्चीस है बट्टे दो, प्रथम पद वन है और अंतिम पद उनचास है, इस इसके एपी के लिए पचास हो जाएगा।
बट्टे में दो, पच्चीस, पच्चीस गुणा पच्चीस ये हो जाएगा छः सौ पच्चीस। ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। आकृति में आ जाओ, कह रहे डी ई समान, अच्छा सभी वृत्त कैसे होते हैं, छोटा हो बड़ा हो सभी वृत्त समरूप होते हैं, दिखने में एक जैसे होते हैं। छब्बीसवें क्वेश्चन में आ जाऊँ, कह रहे आकृति में डी ई जो समांतर है बी सी के हैं, डी बी दो है, ए ई ए ई डेढ़ है, ई सी तीन है, तो आपसे पूछ रहा है ए डी का मान क्या होगा। देखो ये भुजा इसके समांतर है तो थेल्स का प्रमेय लग जाएगा यहाँ पर, क्या होगा ए डी बट्टे डी बी थेल्स के प्रमेय से क्या होता है ए ई बट्टे ई सी। ए डी हमें ज्ञात करना है, डी बी हमें दे रखा है कितना दो, ए ई हमें दे रखा है तीन और ई सी हमें दे रखा है, सॉरी ए ई हमें वन पॉइंट फाइव दे रखा है, वन पॉइंट फाइव, ई सी हमें दे रखा है टी टी, डेढ़ एक कम डेढ़, डेढ़ दूनी दो एक कम दो कटा, तो ए डी का मान आ जाएगा एक, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ठीक है, दो त्रिभुजों के संगत कोण बराबर हो तो त्रिभुज समरूप होते हैं, इसका सीधे को हम क्या कहते हैं, दो त्रिभुजों के संगत कोण बराबर हो। ठीक है, तो संगत कोण जब बराबर हो, ठीक है, तो इसे कहेंगे ये ए ए ए। उसके बाद आ जाओ, त्रिभुज ए बी सी और पी क्यू आर के लिए कौन सा कथन सत्य है। देखो छोटा बना रखा है, ये साठ है, ये साठ है, ये अस्सी है, ये अस्सी है, ये चालीस है, ये चालीस है, ठीक है ना। तो ये समरूप है, ये दोनों त्रिभुज आपस में क्या है, समरूप है। त्रिभुज A B C, A B C समरूप होगा पी क्यू आर के, यहाँ पर वर्ड्स के साथ खेला है, A B C P Q R के समरूप होगा, पी आर क्यू लिखा है, सिमेट्री लेनी पड़ेगी ना, वही पूछ रहा है, A B C P Q R, A B C P Q R, option number D सही हो जाएगा। आगे बढ़ो, कहने यदि दो समरूप त्रिभुजों के संगत भुजा का अनुपात इतना है तो क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। जब भुजा का अनुपात दे रखा हो और आपसे क्षेत्रफल का अनुपात निकालना है तो जो भुजा का अनुपात होता है उसका वर्ग कर देते हैं, तो चार का वर्ग सोलह बट्टे का मतलब अनुपात नौ का वर्ग इक्यासी, सोलह अनुपात इक्यासी हो जाएगा। कह रहे हैं एक समबाहु त्रिभुज है जिसकी भुजा टू ए है, ये समबाहु त्रिभुज है जिसकी प्रत्येक भुजा टू है, ये टू ए है, ये टू ए है, इसकी शीर्ष लंब की लंबाई, शीर्ष लंब की लंबाई कितनी होगी। जैसे हम शीर्ष से लंब डालेंगे, यहाँ लंब डालने पर इस बिंदु का नाम डी दे देते हैं, ये ए बी सी है, ठीक है। तो इस भुजा को वो दो हिस्सों में बांट देता है, इतना भी ए होगा इतना ए होगा, आपको एच निकालना है, ठीक है। चूंकि कर्ण का वर्ग, एसी का जो वर्ग होता है बेटा वो एडी का वर्ग प्लस डीसी का वर्ग ये होता है। तो एसी आपके पास कितना है, टू ए है स्क्वायर, एडी आपके पास एच स्क्वायर और डीसी आपके पास ए है, ठीक है। तो यहाँ से आपका फोर ए स्क्वायर प्लस का इधर आके माइनस का हो जाएगा ये एच स्क्वायर, यहाँ से थ्री स्क्वायर एच स्क्वायर, आपको एच चाहिए यानी कि वर्गमूल निकालना पड़ेगा। तो तीन का वर्गमूल नहीं होता वो अंडर रूट में रहेगा, ए स्क्वायर बाहर आके सिर्फ ए हो जाएगा, तो आंसर आ जाएगा अंडर रूट तीन है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पे आ जाते हैं बच्चों। क्या रहा इकतीस number, A B under root छः तीन है, ए सी बारह है और बी सी छः है, तो बी कोण का मान क्या होगा? सीधी सी बात है नब्बे होगी, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन में आएगा तो ऐसा नब्बे ही आपके सिलेबस में वही आएगा, ठीक है, क्योंकि जो सबसे बड़ी भुजा है, ठीक है, और ये पाइथागोरस प्रमेय को संतुष्ट करेगा, तो जो सबसे बड़ी भुजा होती है उसके सामने वाला कोण नब्बे अंश का होता है, तो यहाँ पे नब्बे होगा। एक वृत्त की कितनी स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं? तो एक वृत्त की अनंत स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं, अपरिमित रूप से अनेक। कहने वृत्त के केंद्र से तेरह सेंटीमीटर की दूरी पर, <clears throat> अच्छा ये क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ेगा हमें, जो जो बोल रहा है वो चित्र बनाते हैं हम। ये हमारा एक वृत्त है, ये वृत्त का केंद्र है। हमसे बोल रहे वृत्त के केंद्र से तेरह सेंटीमीटर दूर स्थित किसी बिंदु से, इस केंद्र से ना तेरह सेंटीमीटर दूर किसी बिंदु से पी, ठीक है, खींची गई स्पर्श रेखा की जो लंबाई है, यहाँ से जो स्पर्श रेखा की लंबाई है ना वो बारह सेंटीमीटर है, तो त्रिज्या कितनी होगी? ये आपका त्रिज्या हुआ, ठीक है, वो इस पॉइंट का नाम लिख देते हैं क्यों, आपको पता है प्रमेय दस दशमलव एक के अनुसार यहाँ पर नब्बे अंश का कोण बनता है, ठीक है। नब्बे अंश के सामने वाली भुजा आपकी क्या हो गई, ये कर्ण हो गई, इसे आप आधार बोल दो, तो आपको क्या निकालना है, लंब निकालना है। पाइथागोरस प्रमेय, कर्ण का वर्ग क्या होता है, आधार का वर्ग प्लस लंब का वर्ग, तेरह का वर्ग एक सौ उनहत्तर, ये प्लस बारह का वर्ग एक सौ चवालीस, प्लस का इधर आके माइनस का हो जाता है, घटाओगे तो पच्चीस, पच्चीस का वर्गमूल निकालोगे आर, तो आर का मान आ जाएगा पाँच सेंटीमीटर, तो उत्तर आपका आएगा पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, एक बिंदु क्यू से केंद्र पर स्पर्श रेखा की लंबाई चौबीस है। अच्छा जी, फिर वैसा क्वेश्चन आ गया है। ये आपका एक वृत्त है, एक बिंदु क्यू से वृत्त की स्पर्श रेखा की लंबाई है ना चौबीस सेंटीमीटर, ये स्पर्श रेखा की लंबाई चौबीस सेंटीमीटर है। क्यू से केंद्र की दूरी, ये क्यू है, केंद्र की दूरी पच्चीस सेंटीमीटर है, तो त्रिज्या की लंबाई क्या होगी, ये आपसे पूछा है, ठीक है। वैसा ही क्वेश्चन है, तो यहाँ नब्बे अंश होता है, ये क्या होगा, कर्ण, आपको ये निकालना है। अब ये शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ, कर्ण का वर्ग करो, उसमें से इसका वर्ग घटा दो, तो कर्ण का वर्ग होता है पाँच छः सौ पच्चीस, पच्चीस का वर्ग, और चौबीस का होता है पाँच सौ छिहत्तर, तो आ जाएगा उनचास, उनचास का वर्गमूल होता है सात, तो त्रिज्या आपकी आ जाएगी सात सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन है दो संकेंद्रीय वृत्त, ये क्वेश्चन आपके एनसीईआरटी का है, ठीक है, करते हैं। प्लीज़ video को लाइक करते रहे बेटा। सॉरी सॉरी गाइस, आपके पास दो संकेंद्रीय वृत्त हैं। संकेंद्रीय वृत्त समझते हैं ना, जिनकी केंद्र एक ही होती है उसे हम संकेंद्रीय वृत्त कहते हैं। दो या दो या दो से ज़्यादा वृत्त जिनकी जिनका केंद्र एक ही हो। कह रहे हैं बड़े वृत्त की उस जीवा की लंबाई क्या होगी जो छोटे वृत्त को स्पर्श करती है। ये बड़ा वृत्त का जीवा है, छोटे वृत्त को टच करते हुए जाता है। छोटे वृत्त की ये त्रिज्या है और ये बड़े वृत्त की त्रिज्या है, ठीक है ना। इसे एम मान लो, इसे ए मान लो, इसे बी मान लो। आपको जितना ए एम होगा उतना एम बी होगा, जितना इधर है वही इधर है ना। तो अगर आपको ए बी निकालना है तो A M plus M B होगा, और आप देख रहे हैं कि जो ए एम है बेटा वो एम बी के बराबर है। ये क्योंकि ये स्पर्श रेखा है और ये त्रिज्या है, तो यहाँ पे नब्बे अंश का कोण बनेगा। यहाँ पर ये दे रखा है पाँच और ये दे रखा है तीन, ये आपको निकालना है, सॉरी सॉरी ये दे रखा है तीन, ये ए एम आपको निकालना है, है ना। इस ए एम को मैं एक्स बोल देता हूँ, ठीक है, क्योंकि आपको हल करके नहीं दिखाना, हमको तो बस एम सी क्यू हल करना है ना। तो ये ये निकालना है, तो ये कर्ण है, कर्ण का वर्ग में से ये वाली दूरी का वर्ग हटा दो, पच्चीस माइनस नौ यानी कि सोलह, सोलह का वर्गमूल चार, ये ए एम चार होगा तो एम बी भी चार होगा, चार और चार कितना आ जाएगा आठ सेंटीमीटर, तो आपका आंसर आ जाएगा आठ सेंटीमीटर। अगले वाले पे आ जाओ, थीटा केंद्रीय कोण और आर त्रिज्या वाले त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होता है, थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। वृत्त की सबसे बड़ी जीवा को हम क्या कहते हैं, व्यास कहते हैं। आर त्रिज्या वाले वृत्त के उस चाप की लंबाई क्या होगी जो थीटा कोण पर अंतरित करती है, चाप की लंबाई टू पाई आर, थीटा बटे तीन सौ साठ गुणा टू पाई आर, फॉर्मूला है बस। कह रहे हैं छः सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होगा अगर केंद्र पर वो साठ डिग्री कोण बनाते हैं। तो देखो बेटा आर हमें दे रखा है छः सेंटीमीटर और कोण हमें दे रखा है साठ डिग्री। त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल का सूत्र होता है थीटा बट्टे तीन सौ साठ गुणा पाई आर स्क्वायर, ठीक है। पाई का मान बाईस बट्टे सात रखते हैं, आपको पता है।
थीटा का मान है साठ डिग्री बट्टे में है तीन सौ साठ, पाई का मान बाईस बट्टे सात और आर हमारे पास है छः गुणा छः, है ना। स्क्वायर का मतलब दो बार गुणा में छः छंग छत्तीस, छः से छः घट बाईस छंग एक सौ बत्तीस बट्टे में सात सेंटीमीटर स्क्वायर, एक सौ बत्तीस बट्टे सात। ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही हो गया। अगले क्वेश्चन में आ जाओ। एक घोड़ा एक मैदान में सात मीटर लंबी रस्सी से बंधा हुआ, उस भाग का क्षेत्रफल क्या होगा जहां घोड़ा घास चर सकता है? तो देखो बेटा, एक घोड़ा एक मैदान में सात मीटर लंबी रस्सी से बांध दिया गया है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन में थोड़ा इनकम्प्लीट है। इनकम्प्लीट क्यों है? अब घोड़ा कौन से मैदान में बंधा हुआ ये नहीं बताया गया है, फिर भी हम अपने से मान के चलते हैं। अब देख सकते हैं, मान लेते हैं ये चौकोर है या फिर आयत है, इसको बोलना चाहिए था ना कि कैसा है, ठीक है, वर्ग है क्या है, इसने बोला नहीं है। तो घोड़ा की रस्सी की लंबाई दे रखी है सात मीटर, यानी कि आर हमारे पास सात मीटर है और कोण हम मान के चल रहे हैं कि ये नब्बे डिग्री है। इस क्वेश्चन को एक आधा अधूरा बनाया गया है। तो घोड़ा जितना रस्सी बंधा है वो इतना ही चर पाएगा, ये त्रिज्याखंड के बराबर दिख रहा है। तो त्रिज्याखंड का आपको क्षेत्रफल निकालना है, जिसका सूत्र होता है थीटा बट्टे तीन सौ साठ गुणा पाई आर स्क्वायर, ठीक है ना। तो थीटा हमारे पास नब्बे है, बट्टे में तीन सौ साठ, पाई का मान बाईस बट्टे सात और त्रिज्या है सात स्क्वायर, यानी कि सात गुणा सात, सात से सात कटा नौ चौको छत्तीस, ठीक है, दो दूनी चार, दो एक कम दो एक कम, ऊपर आ गया ग्यारह सत्तर सतहत्तर बट्टे में दो, ठीक है ना। वही देखो क्वेश्चन इनकम्प्लीट है तो आंसर भी इनकम्प्लीट आ रहा है, क्योंकि क्वेश्चन को पूरा नहीं किया गया है, तो जो हमारा आंसर हो रहा है वो यहाँ नहीं है, ये क्वेश्चन आधा अधूरा है, इसलिए आंसर नहीं आ रहा है हमारा। तो इसको अगर अटेम्प्ट करोगे ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा तो उसके नंबर आपको मिल जाएंगे, क्योंकि इसमें आपकी गलती नहीं, क्वेश्चन बनाने वाले की गलती है। तो चालीस most important questions part one हमने कर लिए, इसके बाद ऐसे ही आपकी तैयारी के लिए और भी पार्ट मैं लाता रहूँगा, ठीक है। पार्ट टू मैंने ऑलरेडी बना के प्रिंट करके रख दिया है, ये पार्ट टू है, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने टाइप कर लिए हैं, ये पार्ट टू है, ठीक है। ये आपको नेक्स्ट video में मिलेगा।